हेलो डियर लर्नर्स, आज का जो हमारा सेशन है इसका टॉपिक काफ़ी अच्छा है, इसका विषय काफ़ी अच्छा है और जो English के authentic learners हैं, जो ट्रू लर्नर्स हैं, ये उनके लिए ही वीडियो है। लेकिन इस वीडियो के टॉपिक को इंट्रोड्यूस करने से पहले मैं आपके साथ अपने दो एक्सपीरियंसेस शेयर करना चाहता हूँ। एक्चुअल में एक्सपीरियंस एक ही है, उसी का रिपीटिशन है। Some events that I have been a witness to, मैं वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो वीडियो के टॉपिक पर आने से पहले मैं चाहूँगा, मेरा एक अनुभव है, उसको सुने और समझने की उससे कुछ कोशिश करें, जिससे कि हम इस वीडियो के टॉपिक के साथ में खुद को जल्दी से रिलेट कर लेंगे। पर्पस क्या है, एम क्या है, ये हम जल्दी रिलेट कर लेंगे। 2010 में मैं दिल्ली आया। उससे पहले मैं गांव में, ठेठ गांव जिसे हमारे यहाँ कहा जाता है, आप में से कितने बच्चे समझे मुझे नहीं पता, लेकिन जो यूपी से हैं वो समझ गए होंगे ठेठ का मतलब क्या। वहाँ से था। तो यहाँ आया, मैंने पढ़ाना शुरू किया, नहीं चाहता था बट करना पड़ा, तो पढ़ाना शुरू किया। एकेडमिक्स के लिए पढ़ाया, फिर कंपटीशन के लिए पढ़ाया और तब से पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक। और मुझे लगता है अब तो शायद पढ़ाते रहूँगा हमेशा। इन पिछले बारह सालों में I have come across hundreds of people, those are teachers, were teachers और have been teachers, जो अध्यापक रहे हैं। ऐसे मैं सैकड़ों लोगों से मेरा मतलब मिलना जुलना हुआ। उसमें कुछ English के टीचर्स भी रहे, कुछ मैथ्स के भी रहे, कुछ स्कूल कॉलेज के टीचर्स भी थे, कुछ ज़्यादातर तो कंपटीशन में पढ़ाने वाले टीचर्स ही रहे। कुछ के साथ डायरेक्ट मिलना जुलना हुआ, कुछ के बारे में बस ऐसी जानकारी है हल्के फुल्की। तो अगर मैं उनमें से देखूं, the two persons that impressed me most with their understanding और their knowledge of English, तो अगर मैं उनमें ऐसे दो लोगों की बात करूं जिन्होंने, जिनकी English की समझ ने और जिनकी English की अंडरस्टैंडिंग जो है या English को समझने की उनकी जो बारीकी है या समझाने का जो मतलब बारीकी है, उससे मैं सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ दिल्ली में। ऐसे दो लोगों के साथ हुई कुछ घटना मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। इनमें से एक आज हमारे बीच नहीं है, unfortunately he is no more, ठीक है। तो दूसरे सर हैं, मुझे उनका पता नहीं एक्चुअल में, उनके साथ में बहुत ज़्यादा फॉर्मल वैसा नहीं था, एक दो बार ही मिलना जुलना हुआ, तो मुझे आज उनका पता भी नहीं है कि वेदर he is और is no more, but I hope भले चंगे होंगे जहाँ भी होंगे।
ये दोनों लोग इंग्लिश के, मैंने जो आज दिल्ली में लोग देखे उनमें सबसे काबिल लोग, मतलब जिनको सबसे बारीक, मतलब अंडरस्टैंडिंग इनकी बहुत क्लियर थी, क्रिस्टल क्लियर है, ठीक है, चीज़ों को समझने का तरीका बहुत अच्छा है और समझाने का तरीका उससे भी कहीं अच्छा था, ठीक है। तो मैं 2012 में एक इंस्टीट्यूट में पढ़ाया करता था मुखर्जी नगर में। वो इंस्टीट्यूट उस समय मुखर्जी नगर में वनडे कॉम्पिटिशन्स की तैयारी करने वालों, कराने वाले इंस्टीट्यूट्स में नंबर एक था, ठीक। Hundreds of batches, thousands of students, hundreds of teachers, मतलब बहुत अच्छा रकाब तकाब उनका था। तो मैं वहाँ पे इंग्लिश पढ़ाता था। तो एक सर जो अब आज नहीं है, आज के समय में वो नहीं है, स्वर्गवासी हो गए, वो वहाँ पर उस इंस्टीट्यूट में डेमो देने के लिए as a teacher of English, as a faculty of English demo देने के लिए गए। हालांकि ये तब की बात है जब मैंने उस इंस्टीट्यूट को ज्वाइन नहीं किया था और वो उससे पहले साल दो साल पहले उस इंस्टीट्यूट में डेमो के लिए गए थे। ये बातें उन्होंने मुझे बाद में बताई, किसी कारण से हमारा उनका मिलना जुलना हुआ, फिर हम हफ्ते में महीने में दो तीन बार मिलना जुलना होता था। तब उन्होंने ये बातें मुझे बताई कि अंकुल आप जिस इंस्टीट्यूट में पढ़ाते हो, अ फ्यू मंथ्स बैक मैं भी उसमें डेमो देने के लिए गया, ठीक है। पैसे की ज़रूरत होती है, शहरों में लोग रहते हैं तो कई बार उनको काम के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है कि भाई पैसे को ध्यान देना पड़ता है। वो नहीं चाहते हैं ऐसे लोगों के साथ में, मतलब ऐसे लेवल पे पढ़ना पढ़ाना, बट फिर मनी मैटर समटाइम्स। तो वो वहाँ पर गए, लेकिन बता रहे बच्चों को मेरा तरीका पसंद नहीं आया, बच्चों ने मुझसे पढ़ा नहीं, और मैनेजमेंट ने मेरी बड़ी कोशिश की, मुझे मतलब सपोर्ट किया, मैनेजमेंट का बड़ा सपोर्ट रहा। असल में वो भी जो सर थे वो बिहार से थे और जो उस इंस्टीट्यूट का पूरा मैनेजमेंट था वो भी बिहार से ही था, मतलब बिहार के लोगों का ही इंस्टीट्यूट एक तरीके से था। तो मैनेजमेंट ने कहा कि बहुत मुझे सपोर्ट किया, मेरी बड़ी कोशिश की, ये बैच वो बैच, बैच चेंज किया सब कुछ, लेकिन पता नहीं बच्चों को कुछ समझ में नहीं आया। मतलब अल्टीमेटली ये हुआ कि मुझे वो कोशिश छोड़नी पड़ी। ये तो एक सर की बात हो गई जिनको मैं नंबर एक रखूँगा इन दोनों लोगों में जिनके मैं बात कर रहा हूँ, इसमें मैं इन पर्सन को नंबर एक पोजीशन पर रखूँगा। नंबर दो पे जो पर्सन है उनके बारे में अब आपको बताता हूँ। जिस इंस्टीट्यूट में मैं पढ़ाता था, जिसकी मैं भी आपको बात बता चुका हूँ, उसी इंस्टीट्यूट में मैथ्स के टीचर थे, मेरे मित्र, मतलब मित्र कहा जा सकता है, साथ में पढ़ाते थे, ठीक है, सहकर्मी तो थे ही, कलीग तो थे ही, तो मैथ्स के टीचर थे वो। उनके बड़े भाई थे, वो भी इंग्लिश ही पढ़ाते थे और इलाहाबाद से थे वो, बहुत अच्छे टीचर थे, लेकिन वहाँ पे अच्छी इनकम वगैरह नहीं रही होगी, मतलब अच्छा पढ़ाते थे इसीलिए ज़्यादा बच्चे नहीं थे उनके पास, ठीक है, तो जो भी था। लेकिन तो मैथ्स के टीचर ने उनको बुला लिया कि भैया आप एक काम करो, आप दिल्ली आ जाओ, ये बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है और यहाँ पर बहुत से टीचर्स की भी ज़रूरत रहती है, अच्छी सैलरी वगैरह भी मिल जाती है, मतलब अच्छी पेमेंट देते हैं पर आवर के हिसाब से, तो आप जैसे काबिल लोग यहाँ पे तुरंत ही अपनी जगह बना लेंगे।
तो वो आए, वो जो सर आए उन्होंने खैर मेरे सामने ही डेमो दिए, ठीक है। तब मैं वहीं पढ़ाता ही था और दो या तीन बार हम लोगों का मिलना हुआ, मतलब ठीक है, मैं भी इंग्लिश पढ़ाता था और वो भी इंग्लिश के लिए आए थे। मेरे से वो एज में काफ़ी ज़्यादा थे, उनका एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा था। मैंने तो उन दिनों पढ़ाना शुरू किया था कंपटीशन के लिए। बच्चों ने उनको भी रिजेक्ट कर दिया, बच्चों ने उनसे भी नहीं पढ़ा, पसंद नहीं आया बच्चों को, उनका तरीका समझ में नहीं आया, पढ़ाने का स्टाइल समझ में नहीं आया। मैनेजमेंट ने उनको भी सपोर्ट किया, ठीक है, मैनेजमेंट ने मुझे भी सपोर्ट किया था, मैनेजमेंट ने उन्हें भी सपोर्ट किया। मैनेजमेंट की मैं इसमें कोई कमी नहीं दूंगा, बट बच्चों को वो समझ में नहीं आया। बच्चों ने मतलब फीडबैक होता है, फिर management has to go by the feedback. अब हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स हैं, उनका फीडबैक फिर मैटर तो करता ही है। तो किसी भी बैच में बच्चों ने उनको एक्सेप्ट नहीं किया। Then finally had to go back to Allahabad, वो प्रयागराज, अब तो प्रयागराज हो गया, तो वो वापस प्रयागराज अपना चले गए। फिर उसके बाद से मुझे कुछ नहीं पता, वो मैथ्स के टीचर और वो सर मेरे कोई भी टच में नहीं है। तो ये कहानी मैंने आपको बताई। अब ये वो दो लोग हैं जिनको मैंने अपनी ज़िंदगी में अगर मतलब इंग्लिश की काबिलियत वाले लोग देखें तो ये दो लोग ही मैं कहूँगा। बाकी तो मतलब हमारे एक बहुत अच्छे सर थे, लेकिन वो दिल्ली में नहीं थे, वो गांव में ही थे और हमें ट्वेल्थ तक उन्होंने इंग्लिश वगैरह मैंने उनसे गाइडेंस ली। तो ये जो दो लोग हैं, ये दिल्ली में मैं सैकड़ों लोगों को जानता हूँ इंग्लिश पढ़ाने वालों को, ऑफलाइन वालों को, ऑनलाइन वालों को भी। तो मुझे लगता है these two are the best, ये दोनों बेस्ट लोग हैं जिनके मैं आज तक टच में आया और जिनकी इंग्लिश को लेकर समझ बड़ी अच्छी है और जिन बड़ी बारीक समझ रखते हैं और कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, क्रिस्टल क्लियर हैं, बहुत अच्छे समझते हैं, बहुत अच्छा समझाते हैं। बट दोनों के साथ एक दिक्कत, ट्रेडिशनल टीचर्स जैसे होते हैं, पारंपरिक टीचर्स, कि भाई पढ़ाने के साथ साथ में अनुशासन है, शालीनता है, डिसिप्लिन है, ये सारी चीज़ें भी, टीचर की एक डिग्निटी होती है, गरिमा होती है, वो उसको रिप्रेजेंट करते हैं और उसको मेंटेन करके रखना चाहते हैं कि जो टीचर से एक्सपेक्टेड होता है। Because teaching is not just an opportunity to earn, as I always say, it is a social responsibility as well. ये एक सामाजिक जिम्मेदारी भी है, एक मौका तो है, एक प्रोफेशन तो है ही टीचिंग, ठीक है, but it is a social responsibility as well. तो ये जो दोनों लोग हैं जिनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, इलाहाबाद से और बिहार से सर, ये वो लोग हैं जो उस बात को समझते हैं कि टीचर्स की अपनी एक डिग्निटी होती है, टीचर्स का अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और उनको उसकी रक्षा करनी चाहिए, उसको निभाना चाहिए। ठीक, बच्चों को नहीं समझ में आया। बच्चों को कौन से टीचर वहाँ पे समझ में आते थे? मेरी भी बहुत बुराई करते थे बच्चे जाके उसी इंस्टीट्यूट में, मेरी भी बहुत बुराई करते थे, ठीक है। तो लेकिन कुछ थे जो समझ लेते थे मेरी बातों को, वो पढ़ते थे। तो बच्चों को कौन से टीचर्स वहाँ पे ज़्यादा पसंद आते थे? आ, जो डबल मीनिंग बातें कर लेते हों, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की बातें कर लेते हों, बेमतलब मिठाई और बंटवा देते हों क्लास में, बर्थडे मनाने लग जाते हों, ठीक है, जोकराई कर लेते हों, खुद ही मीम बना लेते हों, और मतलब you know. तो खैर अब हम इनको किनारे कर देते हैं क्योंकि ये एक अलग क्लास है।
वो सीखने वालों की भी एक अलग क्लास है, सिखाने वालों की भी अलग क्लास है। वो अंधे और कोढ़ी की जोड़ी बन गई एक तरीके से, जैसे बच्चे वैसे टीचर हो गए, ठीक है। ना बच्चों को वैल्यू और ना टीचर को वैल्यू अपने काम की पता है, ना उन्हें कोई डिग्निटी पता है, ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हैं। इन लोगों को कर देते हैं किनारे। अब क्या है, ये जो दो सर हैं, एक का तो मुझे नाम नहीं याद रह गया, जो इलाहाबाद से प्रयागराज से थे, उनका नाम नहीं मुझे सर का याद रह गया, उस समय पता था। ये जो बिहार वाले सर थे, इनका नाम था भवेश कुमार झा, ठीक है। तो ये जो झा सर थे और वो प्रयागराज वाले सर थे, जिनसे मैं आज तक सबसे ज़्यादा इम्प्रेस हुआ हूँ इंग्लिश में, मुझे देखा, ठीक है। तो बच्चों ने नहीं उनसे पढ़ा, कंपटीशन के बच्चों ने, वनडे कंपटीशन के बच्चे तो वैसे भी आज के टाइम में तो इमेच्योरिटी हद से ज़्यादा हो गई बच्चों में, ठीक है। आप देखो टीचर्स को, जिन टीचर्स को मतलब आप ये देख लीजिए कि रूल्स, एक्सेप्शंस और बुक से आगे सोच नहीं सकते, मतलब उसके आगे उनकी कोई समझ नहीं है, कोई बारीकी नहीं है, ठीक है। और दूसरे के एग्जाम्पल्स, दूसरे के कॉन्सेप्ट्स ही कॉपी पेस्ट करके अपना काम चलाते हैं, खुद की कोई ओरिजिनलिटी, क्रिएटिविटी कुछ नहीं है, ठीक है। ऐसे टीचर्स को बच्चे god of English, king of English, wizard of English, number one teacher of English, मतलब ये इस तरीके की उपाधियां दे देते हैं। टीचर भी फूले नहीं समाते, खैर, लेकिन हम इन्हें कर देते हैं किनारे। ये तो सब ना समझिए और बचपना है, इस, इनको सबको किनारे करते हैं। अब हमारा फोकस आता है उन टीचर्स पर जो कि इस लैंग्वेज को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं या समझने की कोशिश कर रहे हैं या उस रास्ते पर हैं, ठीक है, उस रास्ते पर ही चल रहे हैं, ठीक है। और जो रूल्स, एक्सेप्शंस, किताबी बातों से आगे जाना चाहते हैं, उसके आगे कुछ खोजने निकले हैं या उन्होंने खोज लिया है, हम चाहते हैं थोड़ा सा ध्यान उनकी तरफ भी जाए, बच्चे उनको भी समझें कि नहीं, ऐसा नहीं है कि सब एक ही जैसे टीचर्स नहीं है, यहाँ पर है अच्छे टीचर्स भी हैं, ट्रू लर्नर्स भी हैं, ऑथेंटिक लर्नर्स भी हैं, और इतने कम भी नहीं है। ऐसा भी नहीं कि उनका कोई अकाल पड़ गया है या वो रेयर हैं, दुर्लभ प्रजाति हैं, वो दुर्लभ भी नहीं है। बस हाँ ये कि भीड़ में थोड़े से कम नजर आते हैं। आज के समय में है क्या, जो दिखता है सो बिकता है वाली कहानी जो है ना, वो टीचर्स ने बड़ी सीरियसली ले ली है। तो आजकल के टीचर्स जो है ना, वो हर हरकत वो करते हैं जिससे वो दिखते रहें, ठीक है। सेल्फी लेना, शेयर करना, नाटकबाजी और वो सब करते हैं, ठीक है। ये जो ट्रू लर्नर्स हैं या जो ऑथेंटिक लर्नर्स हैं ना, ये इस चीज़ को नहीं मानते कि जो दिखता है सो बिकता है। वो अपने काम में रमे हैं, अपना काम कर रहे हैं, ठीक है, और बस आगे बढ़ रहे हैं। तो हमारी ये कोशिश है कि जो ऐसे लर्नर्स हैं हमारे समाज में, हमारे फील्ड में, जो कि वास्तव में जिन्होंने इस अपने सब्जेक्ट पे, इंग्लिश सब्जेक्ट पे अच्छा काम किया है, या जो अभी भी काम कर रहे हैं या काम करना चाहते हैं, और जो वास्तव में ऑथेंटिक लर्नर्स हैं, जिनको ट्रू लर्नर्स की कैटेगरी में रखा जा सकता है, जो ऐसे लर्नर्स हैं, ऐसे टीचर्स हैं, हम चाहते हैं कि इनको भी एक स्पेस मिले। हालांकि वो सब सेटिस्फाइड होते हैं, अपना जितना है उतने से वो खुश होते हैं, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि बच्चों को मोटिवेशन मिलेगा, बच्चों को पता चलेगा, ठीक है, कि नहीं बहुत अच्छे टीचर्स भी हैं, हर जगह हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन अकाल भी नहीं उनका पड़ गया, वो रेयर भी नहीं है, ऐसा भी नहीं है रेयर स्पीसीज हो गई हैं, ठीक है, तो दुर्लभ भी नहीं है, सामान्य है, हर गांव में होते हैं, हर जिले में होते हैं, हर जगह पर होते हैं, ऐसे टीचर सब जगह होते हैं, बट वो सामने नहीं आ पाते किसी कारण से, क्योंकि जो उद्यमी होते हैं वो थोड़ा सा शोर मचा के ज़्यादा लाइमलाइट ले लेते हैं या ले जाते हैं, या जो भी है, या यूं कह लो बच्चों की वनडे कंपटीशन की तैयारी करने वाले या इंग्लिश की पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था थोड़ी सी हमारे यहाँ की अच्छी नहीं है। तो ये हम जो प्रोग्राम लेकर आए हैं, ये प्रोग्राम है ASEC CHALLENGE QUESTIONS, एक सीरीज है क्वेश्चंस की। इसमें हम क्या कर रहे हैं कि एक क्वेश्चन आपके साथ शेयर कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट आप उसे कह सकते हैं, और उस क्वेश्चन, उस कॉन्सेप्ट का एक्सप्लेनेशन आपको तैयार करना है, और आप वो एक्सप्लेनेशन उस कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन का हमारे साथ शेयर कीजिए, और हमें लगता है कि हाँ भाई ये ऑथेंटिक एक्सप्लेनेशन है, आपने बहुत जेन्युइन इस पर खुद की आपकी ओरिजिनलिटी उसमें नज़र आ रही है, क्योंकि हमें भी पता है कि आप कॉपी पेस्ट करोगे तो हम जान जाएंगे। पहली बात कॉपी पेस्ट करने के लिए कहीं मिलेगा नहीं, तो आप कॉपी पेस्ट कर भी नहीं पाओगे, चाहोगे तब भी, ठीक है। तो हमें लगता है कि हाँ भाई आपने वास्तव में अच्छा इसका इंटरप्रिटेशन, एक्सप्लेनेशन अच्छा तैयार किया है और it is grammatically and logically correct. तो हम ऐसे टीचर्स को थोड़ा सा मतलब अपनी तरफ से फेलिसिटेट, जिस तरीके से भी सम्मान उनका हो पाएगा वो करना चाहते हैं। और हम चाहते हैं कि जो ये मतलब लेटेंट टैलेंट्स हैं, ये जो ठीक लेटेंट टैलेंट्स हैं, ऐसा नहीं कि इंग्लिश में टैलेंट की कमी है, इंग्लिश पढ़ाने वालों में भी बहुत टैलेंटेड मतलब काबिल टीचर्स हैं, बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। हाँ, जैसा मैं बार बार कह रहा हूँ कि वो दुर्लभ या रेयर स्पीसीज में अभी नहीं गए हम लोग, ठीक। तो ये जो छुपा हुआ टैलेंट है, छुपे हुए जो टैलेंट्स हैं टीचिंग ऑफ इंग्लिश में, हम चाहते हैं कि इनको थोड़ा सा रीओरिएंट, कि मतलब इस तरीके के क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट्स हम लोग आपस में डिस्कस करें, एक दूसरे के साथ में शेयर करें, कि थोड़ा सा हमारा रीओरिएंटेशन हो। जैसे अभी हम चीज़ों को देखते हैं उसको देखने का थोड़ा सा एंगल, थोड़ा सा नज़रिया मतलब चेंज हो, क्या वास्तव में ऐसा भी हो सकता है, किया जा सकता है। तो रीओरिएंटेशन हो उनका, आइडेंटिफिकेशन हो, उनको आइडेंटिफाई किया जा सके कि भाई these people are the true learners, ठीक है, मतलब इसके थ्रू उनकी पहचान हो सके हमारे आसपास जो काबिल लोग हैं, ठीक है, टीचिंग ऑफ इंग्लिश, जो इंग्लिश पढ़ाते हैं, एकेडमिक्स के लिए पढ़ाते हैं, कंपटीशन के लिए पढ़ाते हैं, किसी के लिए भी पढ़ाते हैं, तो उनकी पहचान हो सके। अच्छे लोग, काबिल लोग, एक दूसरे को उनसे बल मिलता है, पॉजिटिविटी मिलती है और काफ़ी चीज़ें जो होती हैं वो अच्छी होती हैं, एक दूसरे के डाउट्स, एक दूसरे के कन्फ्यूजन ऐसे दूर होते हैं। तो उनका आइडेंटिफिकेशन हो। और थोड़ा बहुत क्योंकि हम इनिशिएट कर रहे हैं इस प्रोग्राम को, आगे जाके हम चाहेंगे कि ये कॉमन प्रोग्राम हो जाए, बट अभी हमने we have taken the first step, तो हम चाहते हैं कि अपनी तरफ से जो अच्छा करते हैं इन क्वेश्चंस को लेकर उनको कुछ फेलिसिटेशन काइंड ऑफ थिंग भी हो, जो हम अपने लेवल से करने की पूरी कोशिश करेंगे और डेफिनेटली करेंगे भी, ठीक है। तो ये जो ASEC CHALLENGE QUESTIONS प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम का एम यही है, इस तरीके से कंस्ट्रक्टिव चैलेंजेस देना, जिससे कि हमारे जो ऑथेंटिक लर्नर्स हैं, जो हिडन टैलेंट्स हैं, ठीक है, इंग्लिश टीचिंग में, उनका रीओरिएंटेशन हो, आइडेंटिफिकेशन हो और उनके टैलेंट का एक्नॉलेजमेंट हो विद फेलिसिटेशन। तो आज मैं आपके साथ में इस सीरीज का फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो शेयर करने जा रहा हूँ। द फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बार समझिए, ये हमारा क्वेश्चन है। एक्चुअली दो क्वेश्चंस हैं ये, he agreed blank, he insisted blank, ठीक है, अग्रीड इंसिस्टेड दोनों वर्ब है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। अब इस ब्लैंक को फिल करने के लिए हमारे पास फोर ऑप्शंस हैं, that amount, on that amount, to pay that amount and on paying that amount. हमें ये करना है कि ये जो दिए गए ऑप्शंस हैं फोर, इन फोर ऑप्शंस में से कौन से ऑप्शंस इन क्वेश्चंस में आंसर हो सकते हैं। अगर मान लेते हैं कि क्वेश्चन वन जो है इसमें इन चार ऑप्शंस में से कोई दो ऑप्शन या कोई एक ऑप्शन या कोई तीन ऑप्शन आंसर हो सकते हैं, तो वो ऑप्शन कौन से हैं, ठीक है, और वो ऑप्शन आंसर क्यों हो जा रहे हैं और जो ऑप्शन आंसर नहीं हो पा रहा है वो क्यों नहीं हो पा रहा है, ये बातें बतानी है। उसी तरीके से क्वेश्चन टू को लेकर भी आपको यही आंसर करना है कि ये जो क्वेश्चन टू है इसके लिए अगर हम चार ऑप्शन में से किसी एक या किन्हीं दो ऑप्शंस को answer as an answer use कर सकते हैं तो वो ऑप्शंस कौन से हैं और हम उन दो ऑप्शंस को क्यों उसमें यूज कर सकते हैं और जो बचे दो रह जाते हैं उनको हम क्यों नहीं यूज कर सकते हैं। ये आपको एक्सप्लेनेशन लिखना है, मतलब आंसर नहीं चाहिए, आंसर जो मतलब समझदार लोग हैं उनको पता है इन दोनों का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर नहीं, हमें उसका एक्सप्लेनेशन चाहिए कि जो सही है वो सही क्यों है और जो गलत है वो गलत क्यों है, ठीक है। अब करना क्या है कि जो एक्सप्लेनेशन आप लिखेंगे उसको टाइप नहीं करना है, उसको जैसे टाइप नहीं करना है, उसको आपको हैंड रिटन हाथ से लिखना है। पेज पे लिखिए, एक पेज पे लिखिए, दो पेज पे लिखिए, दो से ज़्यादा पे नहीं ले जाइए, ठीक है। वैसे तो एक पेज पे भी आप टू द पॉइंट बात लिखेंगे तो हो जाएगा। उसको हैंड रिटन एक्सप्लेनेशन चाहिए और टाइप्ड नहीं चाहिए। और वो हैंड रिटन आप अपना जो एक्सप्लेनेशन है वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मेरे साथ आप शेयर करेंगे। मेरा व्हाट्सएप नंबर ये है डबल नाइन, ये अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं अलग से लिख देता हूँ यहाँ पर, double nine triple one nine one nine five nine. This is the number that you can contact me through on WhatsApp. आप इस नंबर के थ्रू मुझे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप अपने एक्सप्लेनेशन को, हैंड रिटन एक्सप्लेनेशन को अपने कैमरा, जो भी आप फ़ोन यूज़ करते हैं उस फ़ोन से उसकी अच्छी सी लेजिबल हैंड राइटिंग में लिखिएगा, अच्छी उसकी पिक्चर लीजिए, ठीक है, किसी स्कैनर वगैरह ऐप से ले लेंगे तो अच्छा रहेगा। और वो पिक्चर जो है वो आप जेपेग फॉर्म में, इमेज के फॉर्म में मुझे भेजिए, पीडीएफ मत भेजिए, इमेज के फॉर्म में मुझे व्हाट्सएप पर भेजिए, ठीक है। ये व्हाट्सएप नंबर है। अच्छा, इसको सबमिट करने की जो डेट है वो है अक्टूबर 19 2022। हालांकि आप अक्टूबर 20 तक सबमिट कर सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपके साथ में कल शेयर करना चाहता था, but being busy somewhere I couldn't, मतलब कहीं बिजी रह गया और मैं कल ऐसा नहीं कर पाया। तो आप इसको 20 अक्टूबर तक आपके एक्सप्लेनेशन जो है वो एक्सेप्ट किए जाएंगे। 20 अक्टूबर तक इसका एक्सप्लेनेशन आप हमें भेज सकते हैं। एक्सप्लेनेशन को कोशिश कीजिएगा टू द पॉइंट रखें, मतलब लॉजिकल बातें ही लिखें, इरेलीवेंट ना लिखें। जो टॉपिक से रिलेटेड है, जो क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है, वही एक्सप्लेनेशन में लिखें, टू द पॉइंट रहें और रिडंडेंसी को अवॉइड करें। ये आपको करना है। तो कोशिश कीजिए, टाइम लीजिए, you have got 4 और 5 डेज, आपके पास 4 या 5 दिन है, एक सिंगल क्वेश्चन है, मतलब दो क्वेश्चन मान लेते हैं, दो क्वेश्चन है, 4-5 दिन का टाइम है, इस पर मेहनत कीजिए। आपको लगता है कि there is somebody who can do it, मतलब आपके टच में कोई ऐसा है जिसको आपको लगता है कि इस पे अटेम्प्ट करना चाहिए, इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन वो पर्सन अच्छा लॉजिकल लिख सकता है, तो आप ये वीडियो जो है उनके साथ शेयर कर सकते हैं। आप सारे लोग तो मेरे टच में नहीं है, ऑब्वियसली बात है, मेरा तो अपना छोटा सा यूट्यूब चैनल है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि कोई ऐसे हैं टीचर, कोई ऐसे लर्नर हैं कि वो इसका एक्सप्लेनेशन लिख सकते हैं, ठीक है, तो ये आपकी अब जिम्मेदारी बन जाती है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को, आप इस वीडियो का लिंक जो है वो उन पर्सन के साथ में जिनको भी आपको लगता है कि जो भी एक लोग, दो लोग, चार लोग, पांच लोग आपको लगता है कि हैं, मतलब जिनके साथ में ये, मतलब वो इस पे कोशिश कर सकते हैं, तो आप उनके साथ में शेयर कीजिए। और अगर खुद कोशिश करेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, आप खुद भी कोशिश कीजिए। इसी तरीके से हम बेहतर बनते हैं। जब हम अपने दिमाग पर सोचने के लिए प्रेशर डालते हैं, जब हम अपने बेसिक्स को ढूंढते हैं, गहराई में उतरते हैं, खोजते हैं, तभी नॉलेज मिलती है। नॉलेज बाहर कम है, अंदर ज़्यादा है। तो इन क्वेश्चंस के थ्रू मैं चाहता हूं कि हमारे लर्नर्स को एक मौका मिले अपने अंदर जाने का, अपने बेसिक्स, अपने अंडरस्टैंडिंग, अपने कॉन्सेप्ट्स को मतलब समझने का कि डेप्थ क्या है, ठीक है। तो आप खुद भी अटेम्प्ट कीजिए, और आपको लगता है कि ऐसे लोग जिनके साथ इसे शेयर करना चाहिए, आप उनके साथ में इसको मेरी तरफ से मतलब रिक्वेस्ट है उसको शेयर भी कीजिए। अच्छे लोगों तक ये बात पहुंचनी चाहिए। और हमारी पूरी कोशिश यही है कि जो टीचिंग ऑफ इंग्लिश है इसमें सुधार होना चाहिए। हमारे बच्चे बहुत गुमराह होते हैं, इनके पैसे खराब होते हैं, इनका टाइम खराब होता है, इनकी मेहनत खराब होती है, क्योंकि ये सही लोगों को जान नहीं पाते। इसमें मैं उन टीचर्स को ब्लेम नहीं करूंगा जो मतलब गड़बड़ कर रहे हैं, मैं कहूँगा कि बच्चों तक अच्छे लोगों के बारे में बात नहीं पहुँच पाती, ठीक है। तो बस यही है। और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसके अलावा भी मतलब आपको इसका एक्सप्लेनेशन तो भेजना ही है, लेकिन अपार्ट फ्रॉम एक्सप्लेनेशन कोई दूसरी भी चीज़ आप मेरे साथ शेयर या डिस्कस करना चाहते हैं तो इस व्हाट्सअप नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉल्स ना करें प्लीज़, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर आपको जल्दी यूट्यूब पे किसी और वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए bye, thank you, take care.